सर देखिए, कोरोना का कारण बताया जा रहा है, उनकी तबीयत अस्वस्थ है बताई जा रही है, लेकिन मेरा सवाल ये पूछना था कि हम लोगों का विषय ही पूरा बदल दिया गया है। अब सारे लोग पप्पू यादव पे फोकस हैं, लेकिन कोई रूढ़ी से सवाल नहीं पूछ रहा है कि वो एम्बुलेंस आखिर क्या हुआ। जो पप्पू यादव ने चालीस ड्राइवर्स दिए थे उनका रूढ़ी जी ने क्या किया है, और वो एम्बुलेंस क्या अभी भी bihar की जनता के लिए खुले हैं या नहीं खुले हैं। अगर रूढ़ी जी का हिसाब किया जाए तो वो इकलौते ऐसे इंसान हैं जिनको बीच मंत्रिमंडल में से उठा के फेंक दिया था इसी एन डी ए सरकार ने। वो क्या कारण था, कोई बता सकता है क्या? हम लोगों ने जब इसकी पूछताछ की, खोज किया तो पता चला उनके ऊपर गंभीर भ्रष्टाचार के आरोप हैं, और ये आरोप कोई ऐसे वैसे नहीं है। जिस जमीन पे वो एम्बुलेंस मिले हैं, मैं आज आपके वीडियो कॉन्फ्रेंस के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से मैं पूछना चाहता हूं bihar सरकार से कि उनकी पर्सनल जमीन पर सरकारी पैसे नौ करोड़ रुपए से उनके उन्होंने जो घर बनाया है, भव्य घर बनाया है, वो पैसे की निकासी आखिर किसने की है और किसने इसमें मदद की है। हमारे पास वो डिटेल्स हैं जिसमें मैं आपको ये कह सकता हूं, जिसमें मिली भगत है वहां के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, वहां के रूढ़ी जी खुद, और उस विभाग से जिस विभाग में वो मंत्री रहे हैं उस विभाग के सरकारी पैसे से, bihar की आम जनता के पैसे से नौ करोड़ रुपए से उन्होंने अपना भव्य घर बनाया है। इस तरह के आरोपों की जब जांच होगी, उस अमाउंट का अभी तक कोई ऑडिट नहीं हुआ है। यही सब कारण है कि रूढ़ी जी को बीच मैदान में से उनको पद से साइड कर दिया गया, मंत्रिमंडल से हटा दिया गया। और जब पप्पू जी जाके वहां पे किसके लिए उन्होंने सवाल पूछा था, आम जनता जो बिहारी है यहाँ पे जो मर रहा है उसके लिए सवाल पूछा था। हो सकता था वो एम्बुलेंस महीने भर में दस लोगों की जान बचा पाती, वहां पे चालीस एम्बुलेंस था, कम से कम चार सौ लोग बचते थे ना। वो सवाल अगर पूछने वाला व्यक्ति को अगर सरकार आरोपी मानती है तो मुझे लगता है देश भर की सारे जो लोग हैं वो आरोपी हैं। सारे लोग सरकार से सवाल पूछेंगे और वो जितने लोगों को जेल में डाल सकते हैं डालें। हमारी तरफ से खुला स्वागत है पुलिस का।
क्या पप्पू यादव को जिस तरह से गिरफ्तार किया गया तो क्या उनको मारने की साजिश भी है?
सर मैं आपको जिस तरह से शहाबुद्दीन का मामला हुआ है, जहां पे कोरोना नहीं होने के बावजूद भी उनकी दिल्ली में हत्या हो जाती है, हम लोगों ने इसके बाकायदा सोशल मीडिया पे बहुत सारे सवाल उठाए लेकिन कोई जवाब नहीं मिल पाता। तो मुझे अंदेशा है और विश्वास है कि अभी जब यहाँ से पप्पू यादव जी गए थे कोरोना नेगेटिव थे, लेकिन जब वो थोड़े दिन के बाद उनको पॉजिटिव कर दिया जाएगा और पॉजिटिव की आड़ में एक साजिशन हत्या पप्पू यादव की कर दी जाएगी, क्योंकि उनका जो कद है bihar के अंदर वो अब बड़ा हो चुका है। एक तरफ सत्ता विपक्ष सब मिल के खेल रहे हैं। आप अगर राजनीतिक बयान देखेंगे तो वहां पे पप्पू यादव के खिलाफ ही आर जे डी भी है, जे डी यू भी है, बी जे पी भी है, सभी हैं। लेकिन bihar की जनता के लिए अगर कोई आवाज उठा रहा है, जो रस्तों पे लंगर पर बांट रहा है, ऑक्सीजन सिलेंडर बांट रहा है, रेमडेसिविर इंजेक्शन बांट रहा है, तो केवल एक इंसान है। और शायद यही कारण है कि राजनीतिक हत्या करने का उनका प्रयास चल रहा है। अगर पप्पू यादव नहीं होगा तो फिर जम के भ्रष्टाचार होगा। रेमडेसिविर इंजेक्शन तीस हजार पैंतीस हजार में यही, आखिर ये जो अस्पताल किसके हैं?
उसके पीछे अगर आप ऊपर जाएंगे तो किसी न किसी मंत्री, किसी न किसी विधायक का मिलेगा। ये जो फायदा है, पैसा जो कीमत है, वो जनता की जान पे, लाशों पे कमाने का पूरा प्रोपोगंडा है, पूरा तैयारी है, जिसमें रुकावट पप्पू यादव कर रहे हैं। और यही खामियाजा है कि आज वो जेल में है और कुछ दिनों बाद उनकी हत्या हो जाएगी।
पप्पू यादव से मिलने तो नहीं दिया गया, क्या वहाँ के डॉक्टर से आपकी मुलाकात हुई? क्या कुछ वहाँ का माहौल है अस्पताल का?
वहाँ जो अस्पताल।
जैसा आप लोग जान रहे हैं कि इस समय bihar में जो कोरोना का प्रकोप है और उसके बाद जिस तरह से अगर कोई काम करने की कोशिश कर रहा है और मदद करने की कोशिश कर रहा है तो सरकार उसे भी मदद करने नहीं दे रही है। आपके सामने अभी ताजा उदाहरण पप्पू यादव जी का है। संडे के दिन उनके खिलाफ वारंट निकाला जाता है, जबकि सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन आई हुई थी कि कोरोना काल में किसी को भी गिरफ्तार न किया जाए। उसके बावजूद पांच घंटे तक यहाँ पे पटना में बिठाया जाता है प्रशासन द्वारा, पता नहीं किसके दबाव में पूरी प्रशासन एक्टिवेट हो जाती है और वारंट खोजा जाता है। हम लोगों की भी हम लोगों की भी नेटवर्क है, हम लोगों ने भी पता किया कि वो पांच घंटे क्यों बिठाया गया था पटना में पप्पू यादव जी को, क्योंकि पुलिस के पास कोई पुख्ता वारंट नहीं था। अचानक से फिर मधेपुरा से इनको वहां के एस पी से बात होती है और पता चलता है कि वहां पे वारंट है, तो उनको बुलाने के लिए उनको पांच घंटा बिना कारण बिठाया गया। उसके बाद जब यहाँ से जमानत हुई तब उनको मधेपुरा ले जाया गया। ये केवल हैरेस करने का काम था। एक पूर्व सांसद, एक संविधान पद पे बैठा हुआ व्यक्ति और कम से कम पच्चीस सालों का उनका जो राजनीतिक या संवैधानिक पद पे जो काम किया उन्होंने, इस तरह के व्यक्ति के साथ अगर इस तरह की कुछ क्रूरता की जाती है, और मुझे तो शंका है कि कहीं ना कहीं उनकी हत्या का प्रयास चल रहा है bihar के अंदर। कल मैं जिस तरह से दरभंगा गया था, उनके अस्पताल में मुलाकात मुझे नहीं करने दिए, जबकि कोई बड़ा इशू नहीं है। मेरे पास कोरोना नेगेटिव की रिपोर्ट है, मैं मुंबई से ट्रेवल करके अगर यहाँ आ सकता हूँ तो कोरोना का बहाना बना के किसी से उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा है और वहां पे क्या हो रहा है ये किसी को जानकारी नहीं हो रही है। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसी शंका है कि bihar सरकार उनकी हत्या का पूरा कोशिश कर रही है। उनके इलाज के नाम पे उनकी कोई व्यवस्थाएं वहां पे नहीं है और ये जो दुर्व्यवहार उनके साथ हो रहा है उसके खिलाफ हम लोग आवाज उठाने के लिए अब पूरे देश से जो एक्टिविस्ट हैं, चाहे आप दिल्ली से ले लीजिए, कन्याकुमारी से ले लीजिए, कश्मीर से ले लीजिए, पंजाब से ले लीजिए, अब सारे एक्टिविस्ट bihar आएंगे और पप्पू यादव जी के लिए आवाज उठाएंगे। और हम संवैधानिक तरीके से पूछना चाहते हैं कि आखिर आपने किस आधार पे उनको गिरफ्तार किया है और रात को बारह बजे कोर्ट खोलने की क्या जरूरत पड़ गई अचानक से, और जिस एरिया में उनको गिरफ्तारी होनी चाहिए, जिस एरिया में उनका अपराध है, जहां पे उनको गिरफ्तार किया गया है, वहां से नेपाल बॉर्डर पे ले जाने की क्या मंशा थी और उस बैरक में रखा गया जहां से सांप निकल रहे हैं। तो ये जो कहीं ना कहीं उनका जो सरकार की जो उद्देश्य था वो बहुत स्पष्ट है कि हम ना काम करेंगे ना आपको करने देंगे। अगर कोई bihar की जनता को बचाएगा तो उसको जेलों में डाल दिया जाएगा। तो एक छोटा संदेश हम तमाम सामाजिक कार्यकर्ताओं की तरफ से है कि आप जेल के दरवाजे खोलिए, हम लोग आ रहे हैं, हमें गिरफ्तार करिए अभी आप।